जांजगीर सिव्डिन रायट पामगड की खिलाडियों ने 11 गोल्ड मेडल जीत कर जीले का क्या नाम रोसन भारा सरकार के द्वारा अभी कराटे खेल को बढ़ावा देते हुए इस्टेयर्स नेशनल स्पोर्ट्स प्रमोशन और्गनाजेशन द्वाराश शब्टस गड़ में इस्टेट कराटे चेंपियन सीब 23 का तीन द्वशी आईजन रायपूर के मठपुरेना ऐसे स्वरगया असरी सियाम प्रिशाद मुखरजी भवन में करवाया गया जिसमें 36 गड़ कराटे एस्टेयर्स जांज गजिले से पिछले मास 16 खिराडियों का चेंड राजी असरी कराटे स्टेयर्स में खेलने के लिए चेंड हुआ उसमें आज एक 11 खिलाडियों ने जिसमें 8 लड़कियां और 3 लड़कों ने कराटे और फाइट में गोल्ड मेडल जीत कर अपने नगर और पूरे जांज की जिले का नाम और राज का नाम रोशंग किया एसोसेशन के अधक्ष रामु भेना और उपाधक्ष मूर्ली नाया ने बताया कि जितने भी खिलाडी राज में गोल्ड मेडल जीते हैं उनका सलक्षन अगले माध दिल्ली में होने वाले नेस्टनल चेंपियंसिप में हो गया और सभी दिल्ली जाकर 36 गड़ राज की तरफ से पाइटिसेपेट करेंगे हम उमीद करते हैं कि सभी खिलाडियों के जीवत हो और पूरे भारत देश में 36 गड़ का पड़्चेंव लहराया जाए टीव इंडिया टीन के लिए 36 गड़ स्टेट हेड मेला रामका से क्राटे उससेशंस आप जांगीर चांपा हमारे अध्याक्षा है मैं रामु भैना यहां मुपाद ध्याक्षा है मूर्लीन आया यहां सची अमन और हमारे कराटे उससेशंग को मैं धन्यावाद देता हूं कि आप यहां राइपूर पहुंचे हैं गोल्ड मेडल लगा आप का अच्छिन मैसूस कर रहे हैं क्या बोलना चाहिए सर मेरे को बहुत अच्छा लगा और उमीते में मैं गोल्ड मेडल लगाया हूं जो मैं कराटे असोसियेशन आप जांगी चापा का सची हूं और मेरे अध्यक्ष हैं स्री रामु भैना सर और उपाध्यक्ष हैं मुली नयार सर और पामगड के ब्लॉक प्रभारी हैं अनिल मैं सर और कराटे असोसियेशन आप जांगी चापा के साथ सची है और मैं सभी सर को धन्यवाद देना चाहता हूं और मैंने कुमीते में गोल्ड और काता में भी गोल्ड मिले हैं और हमारा सिलेक्षन दिल्ली के लिए हुए है जो मैच 30 नॉमबर से 10 दिसंबर के बीच होने अरगे जांगी चापा से कराटे खिलने के लिए आया है जिसमें काता ऑर हुमेता था जिसमें हम लोगों ने गोल्ड और सिल्वर ब्रॉंस का प्राइस देते हैं, जिसमें 11 गोल्ड है और 2 सिल्वर है और 3 ब्रॉंस मेडल जीते हैं जिसके लिए हम अपने कराकेइव से सराथ 36 गडग आदरणिय अधियाग छादरणिय रामु भेना सरजी का दिनिवाद करते हैं साथ ही अपने उपादिय तीर जिंवार्च करते हैं शच्चि वह और हमारे पामगड़ के प्लागप्रभारी पाहरा इसर जी का बहुत भबगत धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें सपोर्ट किये आगे बनने के लिए और ये मेरा फस्ट रेइम था जिसमें मैंने सिलवर मेडल जीता है इसके लिए पूरे टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं जिसमें हमारा सेलेक्षन दिल्ली के लिए हुआ है तीस नॉमबर से दस दस दिसमबर के बीच में हुआ हम चाहते हैं कि वहां से भी जितने टीम जाएंगे सबका गोल्ड मेडल और सिलवर मेडल लगे काता कुमिता में इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद